Hello friends, triple five Shakti channel में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है। twinflame जर्नी में कुछ वर्ड्स हैं जिसको लोग थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंड कर रहे हैं या उसका यूज़ तो बहुत कर रहे हैं, पर उसका सही से, उसको चाहे सही से समझ के यूज़ नहीं कर रहे हैं या फिर सिर्फ बोलने के लिए उसका यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि मेरी वीडियोस में भी आप सुनते हैं और बाकी लोगों को भी वीडियोस में भी आप सुनते हो, क्लेम करना, चॉइसेस लेना, ठीक है, संकल्प लेना, ये चीज़ें twinflame जर्नी में इम्पॉर्टेंट भी बहुत ज़्यादा हैं। आज हम सेपरेशन हीलिंग में इन तीनों वर्ड्स का क्या इम्पोर्टेंस है ये समझेंगे और सही तरीके से इसका यूज़ कैसे करते हैं। कुछ मिस्टेक्स मैंने ऑब्जर्व करी हैं कि इसको लोग सही से अंडरस्टैंड नहीं करते या फिर क्लेम कर रहे हैं तो कुछ गलत तरीके से या चॉइसेस ले रहे हैं तो वो भी उसमें थोड़ी सी मिस्टेक है। तो उसके बारे में मुझे लगा कि अलग से वीडियो बनाना चाहिए, क्योंकि इसके बारे में मैं बात तो करती हूँ अपने वीडियोस में, लेकिन अलग से इसका मैंने एक्सप्लेन नहीं किया कभी कि एकदम क्लियर वे में एक्सप्लेन कर दिया जाए कि एग्जैक्टली सही तरीका क्या है और इसको करते कैसे हैं। किसी चीज़ को क्लेम करना या अपने रियूनियन को या अपने twinflame को या किसी अदर आपका कोई चॉइस है उसको क्लेम करना या कोई डिज़ायर है उसको क्लेम करना आपकी twinflame जर्नी में एक क्लैरिटी लेके आता है, आपके अंदर एक क्लैरिटी लेके आता है और यूनिवर्स में भी एक क्लियर मैसेज भेजने में हेल्प करता है। तो डेफिनेटली इस पूरे twinflame जर्नी में आपका क्लियर रहना, आपकी वाइब्रेशन का आपके अंदर क्लियर रहना बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से जब हम चॉइसेस लेते हैं, कुछ पुराने बिलीफ सिस्टम या कुछ पुराने चॉइसेस या रॉन्ग पैटर्न छोड़ के कुछ नया बिलीफ सिस्टम बनाते हैं या कुछ नई चीज़ चूज़ करते हैं, और तो गॉड को ये इन्फॉर्मेशन जाती है या आपकी आत्मा को ये इन्फॉर्मेशन जाता है कि यस, अब आपने चूज़ कर लिया तो आप अब ये करेंगे, आपकी प्रायोरिटीज़ अब ये हो गई हैं। पहले में भी आपकी प्रायोरिटीज़ कुछ और थी, अब आपने कुछ और चूज़ कर लिया है। तो ये भी यूनिवर्स को क्लियर मैसेजेस भेजते हैं, सबकॉन्शियस माइंड में फीड हो जाता है कि इस, इस पर्टिकुलर एरिया में अब आप क्लियर हो गए हैं। यूनिवर्स को ये इन्फॉर्मेशन समझ में आ जाता है कि आप यहाँ पे इस चीज़ में क्लियर हो चुके हैं या आपने यहाँ पे ये चॉइसेस अपनी क्लियर कर ली है, क्लियर बना ली है, तो अब इसी चीज़ पे यूनिवर्स को काम करना है। इस वजह से क्लियर चॉइसेस लेना या क्लेम करना इम्पोर्टेंट होता है। आप इस तरीके की चीज़ें सुनते भी होंगे कि claim your twin flame, claim your harmonious union, claim a harmonious spiritual life, claim your freedom and so on. And इसी तरीके से आप चॉइसेस भी लेते हैं, उसकी बात बाद में करेंगे। अभी क्लेम करने के बारे में क्लियरली समझ लीजिए।
जैसे कि आप twinflame जर्नी में हैं, आपने गॉड के साथ आगे बढ़ना या फिर अपने हारमोनियस यूनियन को चुन लिया है कि यस गॉड, मैं आपके साथ इस जर्नी में आगे बढ़ूँगी, मैं आपको चूज़ करती हूँ, इस स्पिरिचुअल जर्नी को चूज़ करती हूँ और इस स्पिरिचुअल जर्नी में innerwork करते हुए आगे बढ़ूँगी, ठीक है। आपने ऐसा चॉइसेस अगर अपनी बना ली है तो अब आप हारमोनियस यूनियन या अपना twinflame या गॉड से हैप्पीनेस, गॉड से हेल्प एंड सपोर्ट कुछ भी आप क्लेम कर सकते हैं, है ना। उनसे आप बोल सकते हैं हेल्प एंड सपोर्ट करने के लिए। कहीं भी आप प्रॉब्लम में आते हैं, कुछ भी ऐसा है जो आपको लैक लग रहा है, जो आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं है आपके पास, आप गॉड से बोल सकते हैं, सिंपल क्लेम कर सकते हैं कि गॉड ये मुझे ये चीज़ चाहिए। और ये आप अननेसेसरी नहीं कर रहे हैं, आप इस जर्नी में वर्क कर रहे हैं अपने ऊपर, ठीक है। आप वर्क कर रहे हैं तो कहीं पे भी आपको हेल्प एंड सपोर्ट की ज़रूरत पड़ सकती है। आप गॉड के साथ आगे बढ़ रहे हैं, आपने पहले ही चूज़ कर लिया है, फिर आप कोई भी चीज़ क्लेम कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़, आप ऐसी चीज़ क्लेम नहीं कर सकते हैं कि गॉड मैं तो innerwork करूँगी नहीं, मैं तो कुछ नहीं कर रही, मैं तो नॉर्मल अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रही हूँ, बट मुझे वो चीज़ चाहिए। एकदम अपोजिट नहीं होना चाहिए। जैसे ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप मेडिटेशन कर नहीं रहे हैं और आपको स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए कि कोई चक्रास कर नहीं रहा है बट वो गॉड से कह दे कि गॉड मेरा, मैं क्लेम करती हूँ कि मेरे सारे चक्रा एक्टिवेट हो जाएं। <laughs> ऐसे नहीं, जब आप उस पर वर्क नहीं करेंगे और बार-बार क्लेम करेंगे तो वो चीज़ नहीं पूरी होगी। और आप क्लेम भी करते हैं तो गॉड आपको फोर्स करेंगे कि इस चीज़ पे वर्क करो बेटा, ज़रूर मिलेगा आपको ये चीज़, ऐसे बोलेंगे फिर गॉड। आप गॉड के प्यारे बच्चे हैं और वो आपके परम पिता हैं, आप उनसे कुछ भी मांग सकते हैं या कुछ भी क्लेम कर सकते हैं। अगर गॉड के साथ आप इस twinflame जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं, स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं तो। तो चलिए अब क्लेम करने का सही तरीका क्या होता है मैं आपको ये बताती हूँ। सबसे ज़्यादा twinflame जर्नी में अपने हारमोनियस यूनियन को, अपने twinflame को क्लेम करना ज़रूरी होता है, है ना, आपको पता है। तो चलिए अगर मैं एक एग्ज़ाम्पल ले लूँ कि, अ, twinflame को क्लेम करना ज़रूरी होता है और आप twinflame को क्लेम करना चाहते हैं
तो कैसे करेंगे आप, सही तरीका क्या है?
सबसे पहले तो कुछ लोगों को डाउट रहता है कि वो twinflame जर्नी में है या नहीं, या सामने वाला पर्सन उनका ट्रू twinflame है कि नहीं। कुछ लोग twinflame जर्नी में होते हैं बट सामने वाला पर्सन twinflame है कि नहीं ये नहीं क्लियर होता। मैं आज आपको फिर से ये बता देना चाहती हूँ कि अगर आप twinflame जर्नी में है, अगर किसी पर्सन से आपकी अवेकनिंग शुरू हुई है तो बिल्कुल ये ज़रूरी नहीं है कि वो पर्सन ही आपका twinflame हो। आपको डाउट भी हो सकता है। आपके twinflame जर्नी में होने का मीनिंग ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो, वो पर्सन जिसके साथ आप हैं वही आपका twinflame हो। मैंने बहुत सारे लोगों को फॉल्स twinflame के साथ अवेकनिंग होते हुए देखा है। बहुत सारे लोग सोलमेट के साथ भी अवेकन होते हैं, है ना। बहुत सारे लोगों की अवेकनिंग कार्मिक के साथ भी होती है और उनको थोड़ा सा innerwork करने के बाद बाद में पता चलता है कि ये पर्सन उनका twinflame नहीं था।
मैं आपको डाउट की एनर्जी में जा, जाने के लिए नहीं कह रही हूँ, लेकिन जो एक प्रोसीजर होता है जो बताया जाता है कि या तो आप अपनी इंट्यूशन पे भरोसा करें या फिर आपको innerwork करते जाना है और कुछ टाइम बाद जब आप हाई वाइब्रेशन में आ जाएंगे, जब आप नेगेटिविटी से ऑपरेट नहीं करेंगे, जब आपके डिज़ायर, एक्सपेक्टेशन या कोडिपेंडेंसी इश्यूज हील हो जाएंगे, तब आपका दिमाग सही वे में काम करता है, सही गलत कि मैं ऑब्सेस्ड हूँ या फिर मैं नॉर्मल हूँ, हर चीज़ को समझने के लिए बिल्कुल
सही तरीके से रेडी होता है।
जब आप बैलेंस हो जाते हैं एग्जैक्टली तब आप समझ पाते हैं कि सामने वाला पर्सन आपका ट्विन है या नहीं है। तो चलिए, अगर आप श्योर हैं भी तो भी, और अगर आप श्योर नहीं हैं कि सामने वाला पर्सन आपका twinflame है तो भी, इसी तरीके से जिस तरीके से मैं बताने जा रही हूँ उसी तरीके से आप अपने twinflame को क्लेम करें, आप बिल्कुल सही रास्ते पे चलेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे पहले ये जान लीजिए कि आपका जो twinflame है आपका परफेक्ट डिवाइन लाइफ पार्टनर है, ठीक है। आप दोनों एनर्जेटिकली काफ़ी ज़्यादा अलाइन होते हैं, एनर्जी का बहुत ज़्यादा मिस अलाइनमेंट नहीं होता है, यानी आपकी और उनकी एनर्जी में बहुत ज़्यादा गैप नहीं होता है। बट आपको डाउट होता है या किसी भी तरीके की बहुत ज़्यादा मिस अलाइनमेंट अपने twinflame के अंदर अगर आपको दिख रही है, या आपकी और उनकी वाइब्रेशन आपको लगता है बिल्कुल मैच ही नहीं हो रही है, या वो काफ़ी ज़्यादा कार्मिक जैसा बिहेव कर रहे हैं, तो आपको ये नहीं समझना है कि वो आपकी twinflame नहीं है। बस आपको सिंपल इतना कर लेना है कि आपको एक लिस्ट बनानी है आपकी सोच के अकॉर्डिंग, आपकी अंतरात्मा के अकॉर्डिंग आपका एक परफेक्ट डिवाइन लाइफ पार्टनर कैसा होना चाहिए, वो सारी क्वालिटीज़ अपने लिस्ट में लिख लेनी है। और जब भी क्लेम करना है कि I choose my true twinflame, I claim my true twinflame, तो आपको उसी लिस्ट के अकॉर्डिंग सोचना है अपने twinflame के बारे में, और आपको सिर्फ अपने ट्रू twinflame की सोल को फील करते हुए क्लेम करना है। ना ही आपको किसी का नाम लेना है, ना ही आपको किसी का चेहरा विजुलाइज करना है। आपको सिर्फ आपके दिमाग में एक ख्याल होना चाहिए अपने परफेक्ट डिवाइन लाइफ पार्टनर का, और उस ख्याल जो आपके दिल में एक ख्याल है आपका परफेक्ट लाइफ पार्टनर कैसा होना चाहिए, सिर्फ उस ख्याल को याद में रखते हुए आप उसे क्लेम करें कि आपको एक ऐसा ही परफेक्ट डिवाइन लाइफ पार्टनर जो कि आपका ट्रू twinflame ही होगा, आप उसे क्लेम करते हैं। या आप उसके साथ अपनी पूरी लाइफ गुजारना या आपका हारमोनियस यूनियन आप क्लेम करते हैं। जिन लोगों की शादी हो गई है, जो लोग उससे शादी नहीं कर सकते, वो आप अपना एक परमानेंट हारमोनियस यूनियन क्लेम कर सकते हैं कि आपको ऐसे पर्सन के साथ एक परमानेंट हारमोनियस यूनियन चाहिए। आप अपने परमानेंट हारमोनियस यूनियन को क्लेम करते हैं इस तरीके से।
क्लेम करने का यही सही तरीका होता है। अगर आप उस पर्सन का नाम लेके बार बार उसको क्लेम कर रहे हैं कि नहीं मुझे ये पर्सन चाहिए, ये पर्सन चाहिए, तो नहीं, ये सही तरीका नहीं होता है। इसका मतलब है कि आप उस पर्सन से बहुत ज़्यादा अटैच हैं, या मे बी अगर वो आपका कार्मिक हुआ तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है उसको क्लेम करने में, क्योंकि यहाँ पे आपके इमोशंस कुछ और कह रहे हैं, आपकी एनर्जी कुछ और कह रही है, और आप क्लेम किसी ऐसे पर्सन को कर रही हैं जो जिसके साथ रहने से आपको खुद अंदर अंदर डर लग रहा है कि अरे ये अगर मैं इसको क्लेम कर रही हूँ बट ये आ गया तो मेरा क्या होगा, या मैं कैसे रहूँगी, या इसके साथ लाइफ कैसे गुजारूँगी। अंदर ही अंदर आपको डर लग रहा है कि इसके साथ कैसे सर्वाइव करूँगी, ये पता नहीं मेरे को सपोर्ट भी करेगा नहीं करेगा, इसका बिहेवियर तो ऐसा है वैसा है, मतलब आप अंदर अंदर से डर रहे हैं और फिर भी अपने twinflame को क्लेम कर रहे हैं। तो जो अगर आपको परफेक्ट अपने twinflame को क्लेम करना है तो अपने दिमाग में जो एक ट्रू twinflame का जो याद है आपके दिल में, जो एक ख्याल है कि ऐसा पर्सन चाहिए मुझे, जो होता है ना लोग बचपन से अपने एक डिवाइन लाइफ पार्टनर को ढूंढ रहे हैं जिनके साथ वो खुश रह सके, तो वो एक ख्याल आपके दिमाग में डेफिनेटली होगा कि आप कैसे पर्सन को चाहते हैं और आप उसी ख्याल को आप क्लेम कीजिए। जब भी क्लेम कीजिए, मेरा एक ट्रू twinflame है, वो है कहीं, वो मेरा परफेक्ट डिवाइन लाइफ पार्टनर है, वो मुझे कब मिलेगा, मैं उसी को क्लेम करती हूँ, मैं उसी के साथ रहना, और उसके अंदर ये ये क्वालिटीज़ हैं, हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं, हम वो मैं उसका सपोर्ट करती हूँ, वो मेरा सपोर्ट करता है, दैट्स इट. ऐसे क्लेम करना होता है, क्योंकि अगर आप अपने twinflame जिसको आप जानते हैं, अगर उसको सोच के आप उसका नाम लेके उसको क्लेम कर रहे होते हैं तो कई और सारे ख्याल जो उसके बारे में है, जो उसके और आपकी लाइफ के प्रॉब्लम के बारे में है, जो आप लोग मिल नहीं पाएंगे, वो भी उस थॉट के साथ में आपके अंदर एक फियर जनरेट हो जाता है, जिससे कि आप फुल पॉजिटिव वाइब नहीं भेज पाते हैं। आप जो क्लेम कर रहे हैं उसके साथ आपके अंदर की इनर फ्रिक्वेंसी मैच होनी चाहिए, ना कि फियर वगैरह सब मैच नहीं होता है तो वो फिर क्लेम जो आप कर रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं। फिर यूनिवर्स कंफ्यूज होने लगते हैं कि ये इनको देना है या नहीं देना है, क्योंकि फीलिंग्स मैच नहीं कर रही हैं, वाइब्रेशंस मैच नहीं कर रही हैं, जिस पर्सन को ये क्लेम कर रही हैं उनके साथ इनकी फ्रिक्वेंसी मैच नहीं कर रही है, तो वहाँ पे फिर रीयूनियन डिले होने लगता है या सेपरेशन लंबा होने लगता है। तो एग्जैक्टली अगर आपको अपना ट्रू twinflame क्लेम करना है तो अपने थॉट्स में अपने अंदर जाइए और अपने अंदर से वो क्वालिटीज़ निकालिए जो आपके ट्रू डिवाइन लाइफ पार्टनर के बारे में है और उसको रखिए, उसको मैनिफेस्ट कीजिए या उसी को क्लेम कीजिए। अपनी अंतरात्मा से उसकी अंतरात्मा को, अपने उस थॉट को जो अपने एक डिवाइन लाइफ पार्टनर के बारे में ज़िंदगी भर से आपने सोच रखा है, ऐसे डिवाइन लाइफ पार्टनर को आपको क्लेम करना है। इससे आपके थॉट्स, आपकी फ्रिक्वेंसी ठीक है, और आपकी सोल की डिज़ायर वो सब क्या होगी, अलाइन हो जाएगी और फिर आप एक पॉजिटिव वाइब भेज पाएंगे और सही से क्लेम कर पाएंगे। ये सही तरीका होता है।
से और इस तरीके से twinflame को क्लेम करने से, मैनिफेस्ट करने से क्या होता है कि जो लोग भी फॉल्स twinflame के साथ हैं या फिर कार्मिक के साथ है या किसी सोलमेट के साथ उनकी अवेकनिंग हो रही है, जल्द से जल्द वो आपकी लाइफ से चले जाएंगे और जल्द से जल्द आपका जो ट्रू twinflame है वो आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाएगा और बिल्कुल परफेक्ट वैसा ही जैसे आपने एक ख्याल में उसको मैनिफेस्ट किया था, जैसे पार्टनर को आपने क्लेम करा वैसा ही पार्टनर अगर कोई ट्रू twinflame आपका है तो वो मैनिफेस्ट होगा और सारे कार्मिक चले जाएंगे।
चलिए, तो इस बारे में तो हमने बात कर ली। तो चलिए आप चॉइसेस के बारे में बात करते हैं कि आप इस जर्नी में किस तरीके के चॉइसेस बनाते हैं। आप कुछ पुराने बिलीफ सिस्टम को छोड़ते हैं, मे बी पुराने बिलीफ सिस्टम के अकॉर्डिंग आप कुछ और चूज़ कर रहे थे, लेकिन अब आप कुछ और चूज़ कर रहे हैं। अब आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है, आप किसी और तरीके से अवेकन हो गए हैं, अब आपकी प्रायोरिटीज़ कुछ और हो गई है। अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे लें प्रायोरिटीज़ को, तो पहले आप अपने डीएम को फर्स्ट प्रायोरिटी पे चूज़ करते थे, लेकिन अब आप अगर अवेयर हो गए हैं तो खुद को पहली प्रायोरिटी दे रहे हैं, सेल्फ लव को चूज़ कर रहे हैं फर्स्ट, गॉड को चूज़ कर रहे हैं फर्स्ट, उसके बाद अपने आप को चूज़ कर रहे हैं। तो आपकी चॉइसेस अब बदल गई हैं मान लीजिए,
लेकिन आप वो चूज़ करने के बाद उसको इस तरीके से भूल जाते हैं कि सेम गलती दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन या एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद आप फिर रिपीट करते हैं। मतलब अगर आपने सेल्फ लव को चूज़ किया है तो आप चार दिन सेल्फ लव करते हैं और बीस दिन के बाद आप भूल जाते हैं कि आपको सेल्फ लव चूज़ करना है। तो देखिए, अपनी चॉइसेस बनाने के लिए एक और चीज़ आपको करनी है, जो आप चूज़ कर रहे हैं ना वो आपको लिखना है, लिख लेना है और उसको फिफ्टीन डेज़ पे, टेन डेज़ पे रिपीट करना है कि yes I choose my self love और मैंने ऐसी ऐसी प्रायोरिटी सेट करी है, ये मैंने प्रायोरिटी चूज़ करी है, ये मैंने अपना करियर चूज़ करा है जो मेरे लिए बेस्ट है, ये मैंने अपना क्रिएटिव साइड चूज़ करा है जो मेरे लिए बेस्ट है, ये मैंने अपना उठने का, बैठने का, सोने का, <laughs> जागने का टाइम चूज़ करा है। क्या चूज़ करा है आपने, उसको लिखिए, लिस्ट बनाइए और उसको रिपीट करते रहिए। इससे क्या पता चलेगा, आपको पता लगेगा कि आप कहाँ पे अपनी चॉइसेस को फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। आप, आपने चूज़ तो किया है लेकिन क्या आप उसे निभा पा रहे हैं कि नहीं।
ये सिर्फ कहने की बातें ना हो जाएं कि यस मैं ये चूज़ कर रही हूँ, मैं वो चूज़ कर रही हूँ, उसके बाद जस्ट एक महीने बाद सारी दिमाग से गायब कि हमने क्या चूज़ करा था, हमने किस रास्ते पे चलना चूज़ करा था, वो तो अब गायब हो गया, उसके बारे में तो आपके थॉट में भी नहीं है, भूल गए आप। दो महीने बाद सेम चीज़ें फिर रिपीट कर रहे हैं।
कुछ चॉइसेस तो ऐसी होती हैं कि जब जिस दिन आपने चॉइसेस ली उसी दिन एनर्जेटिकली वो हील हो जाता है और वो आपकी चॉइसेस में शामिल हो जाता है, आपकी हैबिट में शामिल हो जाता है, वो चीज़ होने लगती है, ठीक है, मैनिफेस्ट भी होने लगती है और आप करने भी लगते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें
मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि सारे चॉइसेस आपके बाद में बेकार हो जाते हैं, कुछ चीज़ें जो आप चॉइसेस लेने के बाद भी गलतियाँ करते हैं, तो उसके लिए मैं बता रही हूँ कि अपनी चॉइसेस को लिख लीजिए, अपनी प्रायोरिटीज़ आपने क्या चूज़ करा उसको लिख लीजिए, ठीक है। और उसको दस दिन पे पंद्रह दिन पे एक बार देख लीजिए कि क्या आप इसको फॉलो कर रहे हैं या आप यहाँ से हट गए हैं। अगर हट गए हैं तो उसको अलाइनमेंट अलाइन कीजिए, अगर नहीं हटे हैं, सब कुछ ठीक चल रहा है तो बढ़िया बात है, ठीक है। तो ये मिस्टेक नहीं करनी है, इस तरीके से आपको ये चीज़ करना है। देखिए पहले मैं भी ऐसे अननेसेसरी दिमाग में करती थी, दिमाग में ही करती थी, आ, ये सारे संकल्प लेना, चॉइस करना, क्लेम करना, ये सब दिमाग में ही करती थी। लेकिन मैंने इसको देखा कि मैंने दिमाग में उसको करके छोड़ दिया, लेकिन वो चीज़ हुई नहीं। बाद में मुझे सेम चीज़ें फिर से करनी पड़ी, सेम हीलिंग फिर से करनी पड़ी। क्यों करनी पड़ी? क्योंकि जब मैं वो चॉइसेस ले रही थी या जब मैं वो क्लेम कर रही थी तब वहाँ पे मैं क्लियर नहीं थी, क्योंकि अलाइनमेंट नहीं था फीलिंग्स का और चॉइसेस का और जो मैं क्लेम कर रही थी उसका। बट जब जैसे जैसे मैं हील होती गई, हाई वाइब्रेशन में आती गई, मैंने जाना कि प्रॉपर वे क्या होता है, और उसके बाद करने के बाद फिर मुझे उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि अंदर से क्लैरिटी आ गई थी।
तब मैंने।
तो यहाँ पे मैं इसीलिए आपकी हेल्प कर रही हूँ कि आप सेम मिस्टेक मत कीजिएगा। तो ओके फ्रेंड्स, होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Okay, God bless you all friends. ओम नमः शिवाय, ओम साई।